इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री वर्धमान श्वेतांबर स्थानकवासी जैन श्रावक संघ ट्रस्ट, उपाध्याय प्रवर प्रवीण ऋषि चातुर्मास समिति, महावीर भवन, इंदौर।
विराजमान श्री श्री तीर्थेश्वर श्री महाराज साहब, विदुषी महासती वृंद, प्रभु महावीर के शासन के साथ स्वयं के जीवन को और शासन को जयवंत करने के लिए शासन कथा का निरंतर रस लेते हुए श्रद्धालुगण, राजगृह का पहला चतुर्मास, मध्यम पावा की पहली धर्म सभा और राजगृह का पहला चतुर्मास, वो चतुर्मास के दिन, वो चतुर्मास का माहौल, वो चतुर्मास की व्यवस्थाएं वहां पर संपन्न होने जा रही है कि जहां पर विविध धर्मों का पहले से ही आधिपत्य है। केवल ऐसा नहीं कि राजगृही में केवल भगवान पार्श्वनाथ के ही उपासक हैं, वहां गोशालक के भी उपासक हैं, वहां बौद्ध धर्म का भी आधिपत्य है, वहां वैदिक धर्म का भी आधिपत्य है, वहां सांख्य दर्शन का भी आधिपत्य है, वहां परिव्राजक भी है। विविध विविध संप्रदायों के बीच भगवान महावीर वहां चतुर्मास संपन्न कर रहे हैं। कौतूहल, जिज्ञासा हर व्यक्ति के मन में है। जो भगवान पार्श्वनाथ की परंपरा से जुड़े हुए हैं उनके मन में केवल जिज्ञासा ही नहीं तो उलझने भी है। जो परंपरा से जुड़े नहीं उनके मन में जिज्ञासा है जानने की, और जो निर्ग्रंथ परंपरा से पहले से जुड़े हैं उनके मन में उलझन है।
और उलझन को आप आराम से महसूस कर सकते हो। आज भी वो उलझने आपके मन में भी होगी और आपके मन में नहीं होगी तो आपके नेक्स्ट जनरेशन के मन में तो बहुत ज़्यादा है कि एक परंपरा ये कहती है, एक परंपरा वो कहती है, एक परंपरा वो कहती है। सत्य किसको मानना है? भगवान पार्श्वनाथ भी स्वयं को सर्वज्ञ कहते हैं, तीर्थंकर महावीर भी स्वयं को सर्वज्ञ कहते हैं। तो दो सूरज के उजाले में अंतर क्यों है? दो दिए के उजाले में अंतर हो सकता है, लेकिन दो सूरज के उजाले में अंतर नहीं हो सकता है। उलझन को यदि आप अंडरस्टैंड कर पाए तो बहुत अच्छी तरह से कर सकोगे कि दोनों ही सूरज है, दोनों ही चांद है, दोनों ही सागर है, दोनों का ही ध्येय एक ही है। उसके बाद ये डिफरेंस जब प्रैक्टिकल में आता है, वैविध्य जब प्रैक्टिकल में आता है तो मन उलझ करके रह जाता है। और केवल बात करने का तरीका ही नहीं, जीने का तरीका भी, प्रतिक्रमण का तरीका भी, गोचरी का तरीका भी, कपड़े पहनने का तरीका भी, सारा डिफरेंट। जाकर के लोग पूछते होंगे भगवान पार्श्वनाथ के आचार्यों को कि तुम ऐसा प्रतिक्रमण क्यों नहीं करते हो, तुम ऐसी व्यवस्था को स्वीकार क्यों नहीं करते हो? जवाब देना उनको भी भारी जाता होगा। लेकिन जैसे जैसे चतुर्मास के दिन आगे बढ़ते जा रहे हैं, एक पर्व की तैयारी दोनों ही परंपरा में है, एक उत्सव की तैयारी, एक अनुष्ठान की तैयारी दोनों ही परंपरा में, और वो है पर्युषण पर्व। भगवान पार्श्वनाथ के धर्म संघ में भी पर्युषण पर्व की तैयारी चल रही है। भगवान महावीर के धर्म संघ में पहली बार पर्युषण हो रहा है। कौतूहल सबके मन में, जिज्ञासा सबके मन में, कैसे पर्युषण पर्व संपन्न होगा। और इंदौर वालों के मन में भी कैसे पर्युषण पर्व होगा? क्या उद्देश्य पर्युषण पर्व का है? क्यों पर्युषण पर्व संपन्न करते हैं? क्या इसके पीछे सत्य है? क्या यूनिवर्सल ट्रूथ है? एक पर्युषण पर्व के अलावा दुनिया के ए टू जेड जितने भी फेस्टिवल धार्मिक जगत के, जैन के भी, एक पर्युषण पर्व के अलावा जितने भी उत्सव जैन धर्म में भी होते हैं, जैनेतर में भी होते हैं, वे टेम्परवारी है, शाश्वत नहीं है। महावीर जयंती, निर्वाण कल्याणक, आखातीज, ये केवल अभी है, पहले नहीं थे। अगले चौबीस में नहीं होंगे, महाविदेह क्षेत्र में नहीं है। एकमात्र पर्युषण पर्व है कि चाहे जो आरा चले, चाहे जो काल चले, चाहे जो समय आ जाए, चाहे जो धर्म आ जाए, चाहे जो तीर्थंकर आ जाए, पर्युषण पर्व तो होगा ही होगा। क्योंकि ये किसी घटना के साथ नहीं जुड़ा है, ये किसी युद्ध के साथ नहीं जुड़ा, ये किसी जन्म के साथ नहीं जुड़ा है, ये जुड़ा है शाश्वत व्यवस्था के साथ, शाश्वत सत्य के साथ, एक रिवोल्यूशन के साथ, एक क्रांति के साथ। पर्युषण पर्व ये मनुष्य ने हर युग में सबसे पहले की हुई क्रांति का पर्व है। मैं शब्द को वापस दोहरा रहा हूं, शायद आपसे मिस न हुआ हो। पर्युषण पर्व ये रिवोल्यूशन का पर्व है, क्रांति का पर्व है, ये क्रांति का उत्सव है। और एक ऐसी क्रांति का उत्सव है जिसका कोई नेता नहीं था। एक ऐसे क्रांति का उत्सव है जिसका कोई देवी देवता नहीं था। एक ऐसे क्रांति का उत्सव है जो नेचुरल क्रांति हुई।
एक नेचुरल क्रांति की स्मृति में पर्युषण पर्व है। एक ऐसे परिवर्तन की दस्तक, एक ऐसे परिवर्तन की स्मृति जिसको यदि दुनिया का कोई साइंटिस्ट, साइकोलॉजिस्ट समझ सकेगा तो कार्ल जुंग। एक वैश्विक मन की क्रांति थी, एक वैश्विक पर्व है। पिछले सदी में फ्रायड ने खोज करी और एक खोज करी कार्ल जुंग ने कि हम सभी के पास दो मन है। एक मन है पर्सनल और एक मन है जागतिक, यूनिवर्सल मन। यदि आचारांग सूत्र की भाषा में बोलना हो तो दस संज्ञा है। कितनी संज्ञा है? मैंने बोला वो तो बोल सकते हैं आप कि आपको चार संज्ञा पता है, इसलिए दस कहते हैं आपको झटका लग गया होगा कि आप प्रतिक्रमण में कितनी संज्ञा बोलते हो? चार ही संज्ञा बोलते हो। आहार संज्ञा, भय संज्ञा, मैथुन संज्ञा, परिग्रह संज्ञा। लेकिन आचारांग सूत्र की टीका में दस संज्ञाएं गई हैं। वो दस संज्ञा है आहार, भय, मैथुन, परिग्रह, क्रोध, मान, माया, लोभ, लोक संज्ञा और वोग संज्ञा। लोक संज्ञा और वोग संज्ञा। कार्ल जुंग ने जिस वैश्विक मन की बात करी उसको आगम में वोग संज्ञा कहते हैं, लोक संज्ञा कहते हैं। हम सभी के पास एकेंद्रिय से लेकर तो पंचेंद्रिय तक, नारकी से लेकर तो सर्वार्थ सिद्धि देव तक एक यूनिवर्सल मन है। और उस मन के कारण से कुछ बातें हमको हमारे स्मृति में बिना सिखाए आ जाती है, सीखना नहीं पड़ता है। जो आगम में एग्जाम्पल दिया गया है, चींटी को सिखाना नहीं पड़ता है कैसे डिसिप्लिन में चलना है। चींटियों को आपने देखा होगा ना, चींटियां कोई सिखाता है नहीं। मधुमक्खी के छत्ते के तरफ देखोगे तो नो ट्रेनिंग, किसने रानी बनना है, किसने राजा बनना है, किसने, आ, सुरक्षा सैनिक बनना है, किसने खोजने के लिए जाना है, कोई वहां डिक्लेरेशन नहीं होता है। जो जिसका जिसका दायित्व है वो दायित्व अपने आप उनको समझता है और उस तरीके से वो चलते हैं। कभी आसमान के तरफ नजर उठा करके देखा वो फुर्सत के पलों में, तो पंछियों का एक थवा झुंड उड़ता है और देखिए वो कैसे आकार बन जाता है उनका। Who's commander? Who's director there? किसने कहा इस पंछी को तू यहां खड़ा रह, तो ऐसे तो ऐसे ऐसे, कोई नहीं। इसको आगम में कहा गया लोक संज्ञा और वोग संज्ञा। ये सहज है, इसको किसी को सिखाना नहीं पड़ता है। वैसे ही पर्युषण पर्व की संज्ञा ये लोक संज्ञा वोग संज्ञा है, क्योंकि ये वैश्विक परिवर्तन के साथ, वैश्विक क्रांति के साथ, यूनिवर्सल रिवॉल्यूशन के साथ जुड़ा हुआ पर्युषण पर्व है। जिस समय छठा आरा पूरा हो जाता है, पांचवा आरा हो गया, चल रहा है, इसके बाद छठा आरा आएगा, छठे के बाद वापस छठा ही आएगा और छठे के बाद पांचवा आएगा। छठा आरा इक्कीस हजार साल का, वापस छठा आरा इक्कीस हजार साल का, वापस पांचवा आरा इक्कीस हजार साल का। सिक्सटी थ्री थाउजेंड ईयर्स। कितने? सिक्सटी थ्री थाउजेंड ईयर्स। आने वाला भविष्य धर्म देशना से शून्य रहेगा, धर्म का बोध नहीं होगा। तिरसठ हजार साल तक सारा माहौल कुछ और होगा, लेकिन छठे आरे से पांचवें आरे के तरफ जाते समय एक क्रांति होगी निसर्ग में।
पूरे धर्म, बाकी के धर्म प्रलय की घोषणा करते हैं, विनाश की घोषणा करते हैं कि विनाश हो जाएगा। और पता नहीं क्रिश्चियनिटी ने आज तक पिछले पचास सालों में कितनी बार विनाश की घोषणा करी। और याद रखना, जगत का विनाश कभी नहीं होगा, ये भगवान महावीर का सिद्धांत है। जगत कभी नष्ट नहीं होगा, चाहे जितने अणुबम बना लीजिए, चाहे जितने शस्त्र अस्त्र बना लीजिए, जगत कभी भी समाप्त होने वाला नहीं है। ओनली चेंज, ओनली चेंज। और एक ऐसा चेंज जो दिशा बदल दे। एक चेंज होता है जैसे अपने जिंदगी में चलता है, बच्चे थे जवान हो गए, जवान थे बूढ़े हो गए, पर उसमें कोई दिशा नहीं बदली। एक परिवर्तन होता है सहज चलता, और एक परिवर्तन होता है दिशा का परिवर्तन, एक परिवर्तन होता है लक्ष्य का परिवर्तन, एक परिवर्तन ऑफ टोटली स्टाइल चेंज हो जाए। क्रांति किसको कहते हैं? टोटली रिवोल्यूशन, संपूर्ण क्रांति।
श्री वर्धमान श्वेतांबर स्थानकवासी जैन श्रावक संघ ट्रस्ट, उपाध्याय प्रवर प्रवीण ऋषि चातुर्मास समिति, महावीर भवन, इंदौर।